Welcome back. आज फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगी जो कि अक्सर आता है और इसका नॉलेज वैसे भी होना चाहिए कि how we will do the reporting of sputum smear, कि अगर एसिड फास्ट बेसिलाई या रेड बेसिलाई अगर नज़र आते हैं माइक्रोस्कोपी में, जो कि हम जेड एन स्टेन यूज़ करके देखते हैं, तो हमें उनको रिपोर्ट कैसे करना होता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपने डेफिनेटली रेड बेसिलाई माइक्रोस्कोपी में देखें तो हमें सबसे पहले तो स्मीयर को रिपोर्ट करना है ए एफ बी पॉजिटिव, यानी ए acid fast bacilli positive smear. अब एसिड फास्ट बेसिलाई क्या है? एसिड फास्ट बेसिलाई जो है वो है बैक्टीरिया। अब हमने इसकी रिपोर्टिंग कैसे करनी है? अगर आप देख रहे हैं कि टेन ए एफ बी पर फील्ड, यानी कि एक फील्ड में आपको more than ten acid fast bacilli नज़र आ रहे हैं, तो आपने रिपोर्ट करना है थ्री प्लस कि ए एफ बी पॉजिटिव ब्रैकेट में लिख दिया थ्री प्लस। अगर आपको नज़र आए हैं more than ten A F B पर फील्ड, अगर आपको नज़र आ रहे हैं एक से दस ए एफ बी पर फील्ड, तो आपने रिपोर्ट करने हैं टू प्लस। और अगर आपको टेन से हंड्रेड ए एफ बी नज़र आ रहे हैं पर हंड्रेड फील्ड, तो आपने रिपोर्ट करना है वन प्लस। यानी कि अभी देखें, अगर अभी क्या हो रहा है कि एसिड फास्ट बेसिलाई ए एफ बी की क्वांटिटी या नंबर जब वो जैसे जैसे कम होता जाएगा तो प्लस भी हम कम करते जाएंगे। पहले हमें दस से ज़्यादा नज़र आ रहे थे तो हमने बताया थ्री प्लस एक फील्ड में, फिर जब एक से दस नज़र आए एक फील्ड में तो हमने बताया टू प्लस। अब हमें दस से हंड्रेड ए एफ बी नज़र आ रहे हैं हंड्रेड फील्ड में तो हम रिपोर्ट करेंगे वन प्लस। और अगर हमें नज़र आएंगे और अगर हमें नज़र आएंगे one two nine A F B, मिसाल के तौर पे आपने हंड्रेड फील्ड्स में सिर्फ देखे फाइव ए एफ बी देखे या हंड्रेड फील्ड्स में आपने सिर्फ नाइन ए एफ बी देखे, तो फिर आपको एग्जैक्ट वो number of A F B report करना है, यानी कि nine acid A F B seen. तो इस तरह आपने रिपोर्ट करना है जब आपको definitely acid fast bacilli microscopy में Z N stain, Ziehl Neelsen stain use करते हुए नज़र आएंगे। और अगर आपको बहुत ही कम नज़र आ रहे हैं एसिड फास्ट बेसिलाई तो ये रिकमेंड किया जाता है कि आप एक से ज़्यादा स्मीयर को जो है वो देखें कंफर्म करने के लिए कि वाकई इसमें जो है नंबर ऑफ़ बेसिलाई जो है वो इस पेशेंट में कम है या नहीं है। तो कम अज़ कम दो स्मीयर से ज़रूर जो है वो कंफर्म करना चाहिए अपनी माइक्रोस्कोपी को, अगर number of acid fast bacilli जो है वो बहुत ही फ्यू नज़र आएंगे।
सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आपको कोई भी AFB नज़र नहीं आता माइक्रोस्कोपी में, एग्जामिन आपने की तकरीबन 300 फील्ड्स, तो भी आपने रिपोर्ट जो है स्मीयर को करना है नो AFB सीन। आपने नेगेटिव जो है वो अपना स्मीयर कभी भी रिपोर्ट नहीं करना होता, सिर्फ no AFB seen, do not report negative. क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिज्म कई दफ़ा मौजूद होता है और लेकिन हो सकता है वो माइक्रोस्कोपी में या उस स्मीयर में मौजूद ना हो। और अप टू थ्री स्पेसिमेंस जो हैं वो कलेक्ट करने चाहिए, एक जो है अर्ली मॉर्निंग स्पेसिमेन और फिर उन तीन स्पेसिमेंस के जो हैं वो स्मीयर्स बना के देखने चाहिए कंफर्मेशन के लिए। तो पॉजिटिव अगर न आएगा तो AFB सीन पॉजिटिव, और अगर कोई भी AFB माइक्रोस्कोपी में नज़र नहीं आया तो आपने रिपोर्ट करना है कि no AFB seen, negative report नहीं करना है। तो आई होप कि अब आपको समझ आ गई होगी कि AFB या एसिड फास्ट बैसिलाई की रिपोर्टिंग कैसे करते हैं, क्योंकि ये अक्सर वाइवा में भी पूछा जाता है, क्वेश्चन भी एग्ज़ाम में आता है, और वैसे भी अगर आप प्रैक्टिकल काम कर रहे हैं तो भी आपको पता होना चाहिए कि how we will do the reporting of sputum smears. तो आई होप कि आपको आइडिया हो गया होगा कि AFB की रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। फिर मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो किसी भी टॉपिक के मुतल्लिक तो आप ज़रूर बताइए, मैं ट्राई करूँगी जल्दी लेक्चर बनाने की। और अगर आपको जेड एन स्टेन जो है उसके बारे में डिटेल चाहिए तो भी बताइए, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। और आपको आप पता होना चाहिए कि एसिड फास्ट बैसिलाई नज़र कैसे आते हैं माइक्रोस्कोप में, तो वो नज़र आते हैं रेड, स्ट्रेट और स्लाइटली कर्व्ड रॉड शेप। और रिएजेंट्स पता होना चाहिए, रिएजेंट जो हैं कार्बल फुक्सिन स्टेन, एसिड अल्कोहल और मैलाचाइट ग्रीन या मिथाइलिन ब्लू जो है वो हम यूज़ करते हैं, तीन रिएजेंट्स। फिर मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ, अब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। Thank you so much.